अगर आपकी एमआरआई की रिपोर्ट दिखा रही है कि आपको Spine में hemangioma है तो इसका क्या मतलब है? hemangioma एक ट्यूमर होता है, लेकिन ये ट्यूमर खतरनाक नहीं होता ज़्यादातर केसेस में। hemangioma एक ब्लड फिल्ड कैविटी होती है बोन में। बेसिकली अगर ये हमारी Spine है तो जैसे हड्डी है, इसमें हो सकता है कि आपके एमआरआई रिपोर्ट में आया हो कि इसमें hemangioma है, लेकिन घबराइए मत, 95% केसेस में hemangioma से कभी दिक्कत नहीं होती। ये भी हो सकता है कि hemangioma सिर्फ एक जगह पे ना हो, ऊपर नीचे और भी बहुत जगह पे हो। इसका अगर हम देखें तो 40 टू 60 एज ग्रुप वाले लोगों में सबसे कॉमनली देखने को मिलता है Spine के एमआरआई में, और 30% केसेस में तो एक लेवल से ज़्यादा जगह हो सकता है, मतलब यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, बहुत जगह पे हो सकता है। लेकिन 95% केसेस में ये सिर्फ एक फाइंडिंग होती है जिससे कोई दिक्कत नहीं होती। 5% केसेस में ही एग्रेसिव hemangioma होता है जिससे कि कोई दिक्कत हो सकती है, उससे नाइट में पेन हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि वो hemangioma साइज में बढ़ जाए और नस को दबाने लगे। अगर इस तरह के सिम्टम है तभी इसमें इलाज की ज़रूरत होती है, नहीं तो एग्रेसिव hemangioma के सिवा कभी भी इसमें ज़रूरत नहीं होती किसी भी तरह के प्रोसीजर की। अब अगर hemangioma है तो आपका सर्जन हो सकता है आपको सीटी स्कैन या एमआरआई करने को बोले, जिसमें कि पता चल जाए किस तरह का hemangioma है और कहाँ है। hemangioma में अगर ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है तो इसमें दो ही इंडिकेशंस होते हैं, या तो कभी इसमें फ्रैक्चर हो जाए जिसकी वजह से कमर में दर्द हो रहा हो, या फिर एग्रेसिव hemangioma में ग्रोथ शुरू हो जाए जिसकी वजह से नसें दब रही हों। इन दो सिचुएशंस में ही इसमें सर्जरी या किसी इंटरवेंशन की ज़रूरत होती है। तो अगर एग्रेसिव hemangioma है तो इसमें सर्जरी कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले एक प्रोसीजर होता है जिसे हम कहते हैं प्री ऑपरेटिव एम्बोलाइजेशन। तो वो एक प्रोसीजर होता है, उसके बाद इसकी सर्जरी होती है। कभी-कभी सर्जरी के बाद हमें इसमें रेडिएशन थेरेपी भी देने की ज़रूरत पड़ती है। अगर इसमें फ्रैक्चर हुआ है और कोई नस नहीं दब रही तो कभी-कभी सिर्फ हमें काइफोप्लास्टी नाम का प्रोसीजर करते हैं, नहीं तो एक इंजेक्शन प्रोसीजर करते हैं जिससे कि इस hemangioma को हम स्क्लेरोसिस में बदल देते हैं। तो अगर आपके एमआरआई में hemangioma आया है तो घबराइए मत। अगर उस रिपोर्ट में कोई एग्रेसिव hemangioma या इस तरह की चीज़ नहीं लिखी है तो वो नॉर्मली एक नॉर्मल फाइंडिंग ही होती है और उससे आपको कोई नुकसान नहीं होता। Thank you.